हैलो इपलो हैं आफ क्रती में नां से हूँ बहुत अच्छे होने आज स्टाइडे है और población बात पूझा करने जा रही कि दुलिगा कर लर्पर टुर। पूझायी नहीं हुआ था एक पर एक हैस्पार होते थ derived द्रूरन उनके बाद दूसरे हो जाते कुछ सब्सक्राइब सबर दिन के बाद गणा दूद अभी लेकर आई हूं एक किलो बाद में गर्म करूंगी मैं अभी थोड़ा सा कर लेती हूं बाबो को बॉन बिटा देना है चना भी मुझे भूझना है क्योंकि संतुसी माता है कि ब्रत में चना का ज़रत होता है और आमका फल्लब भी नीचे जाके लाना है तो सारा का मैंने दूल गर रख दिया है तो जड़ी दोनों को कर युझ करके मैंने डाल चावल बना लिया था कुछ भी अग्छा नहीं बचा है जो डिना दूए है आप देख यहां पर मैंने चने के दब्बे को उतार लिया है और कड़ाई धोई हुई थी कोई भी चीज भी ना धोया आज है ही नहीं इसमें दखा था जो कि मैं डेली फेस में लगाती हूं डेली नहीं बलकि अलग लग तरीके से किसी दिन मुलताने मिट्टी किसी दिन बेसन एलो विर है तो मैं जरूर आप लोगं के साथ सेर करूंगे और यहां पर मैंने चना को भून लिया है पलो भी लेकर आ गई हूं दूद तो गर्म किया लेकिन बाबु ने कहा अभी बॉन बिटा नहीं पिऊंगा तो मुझे पूजा करने में 15-20 मिनट लगते हैं कथा पढ़ने में ज अभी 11-20, 11-25 हो रहे हैं तो चुकि दाल लोटे खिलाती हूं तो 2-3 घंटा तो 2-5 घंटे लगी जाते हैं डाजिस्ट होने में फिर बॉन बिटा देती हूं यह जो आप देख रहे हैं पले तो मैं यह बता दूँ कि ड्राम से मैं सारा ड्राय फ्रूट से उस दिन मैंने न पूरा फूट जाता है बिना घी का तब लाश में घी देती हूं अगर आप पहले गहीं डाल देंगे फिर वो जलने लगेगा अंदर से पूरी तरह नहीं पकेगा और आप जो यहां देख रहे हैं यह अगर टमाटर कटावा हो या निम्बू कटावा हो जैसे कि हरी सबजी है रिमिर्च है यह सब रखने के बाद पता नहीं आजकल कौन सा कीड़ा आ रहा है छोटा कीड़ा एक में दम्चार हो तरह उड़ते रहते हैं क्या आप लोगों के साथ ौता है आप लोगों के किचेण में इदा अगर मंगे दुबारा खाने कीचज्चा हो तो यहां पर मैंने थोड़ा सा काजू थोड़ा सा बदाम कढ़ाई में डाल दिया है और अब लाश्ट में सुद्धी थोड़ा सा डाल दूंगी और फिर बावो को बावो को बावन बिटा बना कर दे दूंगी तब तक मेरा ये सारा चीज फ्राय हो जाएगा और आलू का बावो कर लिया थी थी तो अलू का बनाते हैं तो बिलुकल टेश्ट लगता है बुरत में खाने में आलू को बॉय बावो करने के बादू अलू का भुम्जी पकाने के लिए तेज कर दिया मैंने गैस और यह दोनों पक गए आलू डालूंगे आलू का भूंजिया मैंने काट लिया है तो यह लगवक 12 तो बजी जाएंगे आप मुझे नास्ता करते करते नास्ता कई या जो भी कई बरत में इतना लेट कभी नहीं होता है बहुत सवेरे डाला लेकिन कुछ बन जाता है इसमें ही मेरा आलू यह तो पहले सी पका रहता है तो सिर्फ स्कोसकत कया करती हुँ क्या करती हूँ मैं कोई भी सब्ची बनाऊ चाहे आलू बैगान बेंस टवक करके देती हूं से क्या वता है सब्जी आपका इतना अच्छा बनता है इतना उसका रस गाढ़ा होता है कि काफी टिश्टी लगता है मैं कोई भी सब्जी और यहाँ पर देखें ये मेरा ये आलू का भुझिया और ये पेड़ा है गुड है गुड तो बदाम के साथ अच्छा लगता है ये काजू है और सब्सक्राइब हो गया है तो समय मेरे पास था मैंने मुं में बेशन और हल्दी और निम्बू लगा लिया है इन सब चीजों से मेरे एकनी जो है पूरी तरह से रिकभर हो रहे हैं तो अब जो दो लेते हैं कुछ अंग्रु दिनों ने लाया था रात में और कल जो मैंने सुक्रवार को जो मैंने वह नास्ता वगरा किया उसके बाद हिम्मत ही नहीं मुवाइल उठाने की 12 बज गया खाने में उसके बाद इतना दिन छोटा करता है थर्ष डे तक बावो का ओनलाइन क्लास होता है फ्राइडे को तो क्लास नहीं होता है लेकिन दूसरे तिसरे काम में लग गई मैं एक दो ब्लाउस था जिसमें मुझे हूक बटन करना था उसको मैंने किया एक दो कपड़े प्रेस किये और तीन बज़े से आजकल क्या होता है बैट जाओं अगर सिरियल देखने तो फिर एक बार अगर बैट गए तो उठने का मन नहीं करता है बहुत समय करता है उसके बाद मैंने हिम्मत ही नहीं किया मोबाइल उठाने का तो सीधा आफे सनिवार के सुबह मिली तो यह सुबह का पूरा मेरा हो गया है बरतन धोया हुआ बाबु भी अभी सोया है तो मैं अगर किचन के काम में लग जाती हूं तो यह देखते हैं अच्छा लग देखते हैं तो बाबु कब्रस और से करवा देते हैं काफे हल्प कर देते हैं मशीन में कपड़ा दूल देते हैं यह सब दो लिया एक दो डबा आप निकल देखा था बदा मगेरा कर राइप्रोट्स वगेरा का उसको भी धो लिया लेगिन अभी भी यह सुखने में है समय और अब शूबा के साथ बज ने तो आज आज मुझे डिरेक्ट नास्ता ने नास्ता बनाना है तो अभी उन्होंने कुछ ऐसा कहा नहीं क्या नास्ता करना है पराशा सबजी करेंगे या फिर पोहा करेंगे क्योंकि कल रात में बोल रहते हैं मटर पुला बनाने के लिए द इसको रखना है तो भी जुझ में इसको भी शाप करना होता है यह यह पूराना वाला खत्म ने हुआ है इस बार यह दूसरा लाए है फतन जली का नहीं है और इसी डिजाइन का डबा बहुत प्यारा लगता है एक ही है यह इसको इसका लैपर मैंने अहे प्रमलब कर सुखे मजाले जु रखती हूं इसमें ज्युक्त डबा क 오른 पींचाल हो मैं उसमें ज्यादा गंदा नहीं होता है ति यहां पर भी मैंने वही काम किया है कठाओत में पानी गर्म करके उसमें बिनेगर और सर्व डाल दिया है और इसी कपड़े से सबसे पहले मैं गर्म पानी से ही पूरे रेक को मैं पोच लोंगी बिल्कुल साप कर लूंगे और मैं यह एक मेने में पैथिस दिन में ज़रूर करती हूं झसे की मेरा बिलकुल नया ऐसा दिखता है जबकि बहुत पहले मैं लिया है पूरा जहां तक हाथ अंदर से जाता है बाहर से जाता है पूरा मैं इसको साप करती हूँ और एक एक बरतन उतार कर इसके एक एक पाइप को साप करती हूँ भाई मेहनत तुम्हें बहुत करती हूँ और यह सब काम पता है मैं इनके आप के दिन करना नहीं चाहते हूँ कि इनको गुछता आता है इतना तुम क्यों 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 करती और मैं जो भी करती हूँ जो भी reality है वो मैं दिखाती हूँ अभी तक मैंने जो birth day के दिन में कप किया है सारा मेरा उस जगह उसी तरह है और मुझे खुद लगता है मैं उसको कब साप कर लूँ कब उसको arrange करूँ इन्होंने कुछ कहा नहीं क्यों कि ये देखते रहते हैं कि य करते राते हैं इसलिए और पूरा उपर का भी एक एक शमाण मैंने उतार कर शाप किया हैं एक एक जगह उपर मतलब इतना पहले लिया है जोभी बगलते के यह पता है मैं एक वार भी अगर आप लेते हैं तो इह ल्याया का, दिखेगा मैं अदिक्ञा Heолж मतलब गंदा हो गया उसको उतार के जिस तरह बरतन्द होते हैं स्कॉच वाइक से उसको साफ करना पड़ता है मनमी लोग को पूरी तरह से गंदा हो गया और मैं यही काम करती हूं तो मेरा विल्कुल नया का नया लगता है तो अब जितना वी डबा में उतारा है सबको में पो सोकर उठ गया है पूछ रहा है पापा कहा है और यह तो छत पे गया है थोड़ा सा दूप में बैटने इनका भी आफ है तो सुचते हैं कि थोड़ा मैं भी महसूस करूं जब यह उड़ जाता है तो पीछा नहीं छोड़ता है कभी पारक लेकर चली हमेसा उनके पीछे ही र टना को और यह कूं लोड़ा यह रही हुए उठास पानशी के डिया है तो देखे भी तो पर में इसको मैं पान गरम हो उम 거죠 करती हूं देखिए बहुत जल्द गीजर लेने वाले हैं लेंगे तो जरूर आप लोगों से शेयर कि करेंगे इतना दिन से क्यों नहीं लिया था ये भी बताएंगे तो सारे डब्बे को एक एक करके मैंने पोच कर रख दिया है और पूरा डब्बा भी साफ होगे आप सारे बरतन को जो है वो पोच कर रख दूँगी और जो रात में धोया था सारे थाली को सारे कटोरे प्लेट सब को मैं लगा दूँगी मैं हमेशा इस रेक पर ध्यान लगाए रहती हूं अब देखिए उसको मैंने बठने कहा था लेकिन वो उटके आया है नीचे एक-दू समान आयंकर रहा है तब तक इसके पापा आजाएंगे आ गए थे इसके पापा इसको लेके गए इसका ब्रच ऐसको करवाए नहहीं और इन के अप्संद में नहीं सारे डब्यकों भी लगा यकलái साप करना सारा काम मैंने निप्टा दिया है कीचन का अब कीचन एक मैने के लिए मैं इस सब काम से फिरी हो गई हूँ मेरा पंच फोर्णा भी खतम हो गया है उसको भी बनाना है बाकि कुछ इधर से अच्छा डेस नहीं बना रही हूँ मैं समय कीचन में देना बिल्कुल में चाहती हूँ इधर दूसरे से काम में लगी रहा जाती हूँ तीन चार सोटर इस तरह से हैं जिसको की सिर्फ जिसका गला बनाना है बिन बिन कर मैंने सलाई पर चड़ा कर रखा है मुझे इतना समय नहीं है कुसको मैं कंप्लेट कर लो और सोटर भी एक पर एक बनाती हूँ जरूर आप लोगों के साथ कभी न कभी मैं सेयर करूंगी तो सब कुछ रहते वे इंसान को समय नहीं मिलता है और जब छोटा बच्चा जिनके पास रहता है तो चाह कर भी अपने मन का कोई काम नहीं कर सकता है आपने पिछले वीडियो में देखा था कि किस तरह मैं साप कर मैंने जा रही थी और सोके बाब उड़िया पहले मैंने रोटी बनाया तो यह हो जाता है लेकिन फिर भी आप लोगों से बात करना काफी अच्छा लगता है और इस तरह लगवक्त सब आठ साड़े आठ बस्ते बस्ते मैंने सारा चीज पूरा अपना कीचन साफ सुतरा कर जा था और उसके बाद अब मैं चली जाओंगे नहाने तो अब मैं मिलोंगे आपसे अपने अगले वीडियो में अगले एक अच्छे से ब्लॉग को लेकर मुझे विश्वास है कि आप लोगों से बात करना आप लोगों के साथ अपना रूटिन सेयर करना मुझे काफी अच और के चालनी है जिसे के आटा चाल कर मैं बनाती हूं कभी-कभी मैदा और सुझी चालणा होता है तो इस तरह से मैंने कीचन का सारा काम कम्प्लीट कर लिया और यह जो दो प्लेट थे इसको ऊपर में लगा कर लग दिया और इतना कम निप्टाती निप्टाती अभी भी पूरी तरह से मेरा नहीं सुखा है लेकिन अचुकी थोड़ा मैंने मोटा लेयर लगाया था तो अब मैं इसको गरम पानी से धोलूंगी और आप देखें बाव भी उड़ गया तो अब इसको भी नास्ता देना है नास्ते की तैयारी भी करनी है तो अब मैं आप से मिलूंगी